हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel AK classes Jaipur में। साथियों आज इस क्लास में हम देखेंगे रामायण और श्री राम जी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और अगर दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक भी जरूर करें। दोस्तों आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, रामायण के रचयिता कौन है? आंसर हो जाएगा महर्षि वाल्मीकि। महर्षि वाल्मीकि रामायण के रचयिता हैं। आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, श्री रामलला दर्शन योजना किस राज्य ने शुरू की है? आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़ राज्य ने। श्री रामलला दर्शन योजना छत्तीसगढ़ राज्य ने शुरू की है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, रामायण किस भाषा में लिखी है? आंसर हो जाएगा रामायण को संस्कृत भाषा में लिखा गया था। रामायण अपनी संस्कृत भाषा में लिखी है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, कौन सी नदी अयोध्या के इतिहास की साक्षी मानी जाती है? आंसर हो जाएगा सरयू नदी। सरयू नदी अयोध्या के इतिहास की साक्षी मानी जाती है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, रामायण किस युग से संबंधित है? आंसर हो जाएगा रामायण त्रेता युग से संबंधित है। आंसर हो जाएगा option number A, Ramayan Treta युग से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, रामायण कालीन सरयू नदी को वर्तमान में क्या कहते हैं? आंसर हो जाएगा रामायण कालीन सरयू नदी को वर्तमान में घाघरा नदी कहते हैं। कौन सी नदी? घाघरा नदी कहते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, हनुमान जी को इच्छा मृत्यु का वरदान किसने दिया था? आंसर हो जाएगा देवराज इंद्र ने। देवराज इंद्र ने हनुमान जी को इच्छा मृत्यु का वरदान दिया था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लंका नगरी किस पर्वत पर स्थित थी? आंसर हो जाएगा त्रिकूट। लंका नगरी त्रिकूट पर्वत पर स्थित थी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लव और कुश का जन्म कहाँ हुआ था? आंसर हो जाएगा वाल्मीकि वाल्मीकि जी के आश्रम में लव और कुश का जन्म हुआ था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, भगवान श्री राम के पिता का क्या नाम था? आंसर हो जाएगा दशरथ भगवान श्री राम के पिता का नाम था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, श्री राम की जन्मभूमि अयोध्या को पहले किस नाम से जाना जाता था? आंसर हो जाएगा 2018 से पहले श्री राम की जन्मभूमि अयोध्या को फैजाबाद के नाम से जाना जाता था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, श्री ram mandir का निर्माण किसके द्वारा कराया जा रहा है? आंसर हो जाएगा श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के द्वारा श्री ram mandir का निर्माण कराया जा रहा है और L Larsen and Toubro company के द्वारा इनका निर्माण किया जा रहा है। आंसर हो जाएगा साथियों आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, ram mandir की लंबाई कितनी है? आंसर हो जाएगा 380 फीट ram mandir की लंबाई है। 380 फीट क्या हो जाएगी? ram mandir की लंबाई हो जाएगी। 161 फीट क्या हो जाएगी? ऊंचाई हो जाएगी। ram mandir की ऊंचाई कितनी है? 161 फीट। और 250 फीट क्या हो जाएगी? चौड़ाई। क्या हो जाएगी? चौड़ाई। तो साथियों ram mandir की लंबाई है 380 फीट। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, रामायण में कुल कितने अध्याय हैं?
आंसर हो जाएगा रामायण में कुल सात अध्याय हैं। कितने अध्याय हैं? सात। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, लंका जाने से पहले प्रभु श्री राम ने शिवलिंग की स्थापना कहाँ की थी? आंसर हो जाएगा रामेश्वरम में। लंका जाने से पहले प्रभु श्री राम ने शिवलिंग की स्थापना रामेश्वरम नामक स्थान पर की थी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, श्री राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा समारोह कब आयोजित होगा? आंसर हो जाएगा 22 जनवरी को। 22 जनवरी को श्री राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा समारोह आयोजित होगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, ram mandir के निर्माण का बजट कितना है? आंसर हो जाएगा 1800 करोड़। ram mandir के निर्माण का जो बजट है वो है 1800 करोड़। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, ram mandir की आरती का समय कितना है? आंसर हो जाएगा ये सभी। क्या हो जाएगा? ये सभी। साढ़े छह बजे सुबह, मॉर्निंग में सुबह साढ़े छह बजे, दोपहर में बारह बजे और शाम की साढ़े सात बजे ram mandir की में आरती का समय होगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, ram mandir के लिए प्रभु श्री राम की मूर्ति किसने निर्मित की है? आंसर हो जाएगा अरुण योगीराज। ram mandir के लिए प्रभु श्री राम की मूर्ति अरुण योगीराज ने निर्मित की है। आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, भगवान श्री राम किनके अवतार थे? आंसर हो जाएगा भगवान विष्णु के अवतार थे। कौन? श्री राम। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, ram mandir कहां पर बन रहा है?
आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश में। ram mandir का निर्माण कहाँ पर हो रहा है? उत्तर प्रदेश के अयोध्या में हो रहा है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा, रावण का अंतिम संस्कार किसने किया था? आंसर हो जाएगा विभीषण ने। रावण का अंतिम संस्कार विभीषण ने किया था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके साथियों, यहाँ पर आपकी क्लास समाप्त होती है। क्लास पसंद आई हो तो क्लास को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू वीडियो पूरा देखने के लिए।